Hello student, welcome back. उम्मीद कर रहा हूँ यहाँ पे सब लोग ठीक हो गए। ये मेरी नई चैनल है CS Executive, अरे सॉरी CS Hiren Gediya के नाम पे। अगर जिन बच्चों ने फर्स्ट टाइम यहाँ पे नई चैनल पर आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, शेयर करना और लाइक करना भूलना मत। देखो, मैंने मेरा फर्स्ट वीडियो ये चैनल पे बनाया था, पूरा चैप्टर पूरा फोकस किस पे था, अपना एग्जीक्यूटिव पे था, जहाँ पे मैंने एग्जीक्यूटिव बच्चे लोग को समझाया था कि आपके एग्जाम में कैसे प्रिपरेशन करना है, कौन से चैप्टर्स पे फोकस करना है। ये मेरा सेकेंड वीडियो है जो मैं पूरा फोकस करेगा अपना प्रोफेशनल पे। देखो, अभी भी बोल देता हूँ बच्चे लोग, यहाँ पे मैं ये वाली चैनल पे खाली ओनली आपके CS के रिलेटेड ही कंसेप्ट लेके आऊँगा और इन फ्यूचर में आपको आपको over period of time job के रिलेटेड कहाँ जॉब मिल सकती है, CS के अमेंडमेंट्स हो गए, फॉर्म्स हो गया, वो सब चीज़ें यहाँ पे मिलेगी। बट आपको लेक्चर्स चाहिए तो हेमंत सर की चैनल पे आपको क्या मिलेगा, पूरे लेक्चर्स मिल जाएंगे। ऑलरेडी मैंने CS Executive entrance test वहाँ पे ऑलरेडी आपको लेक्चर्स दिखेंगे, फ्री ऑफ कॉस्ट है। अगर आपके कोई भाई बंधु लोग CS Executive entrance test दे रहा है और नवंबर अटेम्प्ट है टारगेट उसका, तो डिस्क्रिप्शन के अंदर आप देखोगे तो वहाँ पे हेमंत सर की चैनल का आपको क्या होगी दिखेगी और वहाँ पे आपको CS Executive entrance test के सब पार्ट्स आपको क्या मिल जाएंगे, मिल जाएंगे even though free of cost. ठीक है, तो आज जो मेन पर्पस लेके आया हूँ ये वाला वीडियोस के अंदर, because आपका एग्जाम देखोगे टाइम टेबल आ गया है एक जून से एग्जाम से, अगर आज से काउंट करूँ तो एक महीना भी पूरा नहीं है आप लोग के पास। तो आपको क्या, कौन से चैप्टर पे आपको क्या करना है, फोकस करना है, कैसे प्रिपरेशंस करना है। प्रिपरेशंस की बात कर रहा हूँ यहाँ पे, तो आपको अगर लास्ट तीन साल के पेपर्स नहीं किए हैं तो प्लीज़ बच्चे लोग आपको लास्ट तीन साल का पेपर करके जाना है, कंपलसरी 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 करके जाना है। अगर आपने तीन साल का पेपर नहीं किया है तो वो फेल होने का सबसे बड़ा रीज़न हो सकता है। तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि लास्ट तीन साल का पेपर करके ही जाना है। अभी आप देख रहे हो कि ओल्ड सिलेबस हट गया है, लास्ट एग्जाम थी वो ओल्ड न्यू चल रहा था, बट अभी से ओनली न्यू टाइम टेबल भी देखोगे तो कहाँ पे भी ओल्ड दिख नहीं रहा है। तो पूरा चैप्टर्स, पूरे जो प्रोफेशनल के ग्रुप से पूरे नए चैप्टर्स में हो गए, जो फेल हो गए बच्चे लोग डिमोटिवेट ना हो, हो जाओगे पास, बट हाँ फोकस रखना अपने करियर पे और हाँ अपने आप पे भरोसा रखना, भूलना मत, भरोसा बहुत बड़ी चीज़ है। ठीक है, चलो देखते हैं पेपर वाइज पूरा डिस्कशन करेंगे, ये वाले पार्ट्स के अंदर खाली डिस्कशन करेंगे कहाँ पे आपको फोकस करना है। ठीक है, चलो चैप्टर वाइज अगर मैं देखूं तो अपना पहला ग्रुप पेपर है जो है governance and risk management and compliances and ethics, nothing but old syllabus में एथिक्स नाम के कंसेप्ट थे, यहाँ पे वही सब चीज़ें आपको क्या करेगी दिखेगी। देखो आपको यहाँ पे ऑब्जेक्टिव्स नहीं है एग्जीक्यूटिव की तरह, आपको पूरे सब्जेक्टिव पेपर है, हंड्रेड मार्क के अटेंड करके आना है। वन सेकेंड बात कर रहा हूँ, बच्चे लोग क्या करते हैं कि हंड्रेड मार्क का अटेंड करके आते ही नहीं है, अटेंड करके आते हैं तो एटी एटी फाइव, तो वहाँ पे भी वन सेकेंड फेल होने के चांसेस जो हो गए वो क्या हो जाएंगे, थर्टी परसेंटेज फोर्टी परसेंटेज हो जाएंगे। तो आपको अगर पास होना है, पास तो होना ही है, बट आपको 50 मार्क्स भी क्या करना है, टारगेट रखना है कि ईच एंड एवरी पेपर में आपको कितना मार्क्स लाना है, 50 मार्क्स तो लाने हैं, ठीक है। 40 मार्क्स पासिंग है, I am completely agree, but आपको ओवरऑल भी तो देखना है एग्रीगेट। तो आपको टारगेट यही सेट करना है 50 मार्क्स, और एक पेपर के अंदर, एक ग्रुप के एक पेपर के अंदर आपको एग्जाम्पशन के बारे में सोचना है, नथिंग बट आपको 60 टारगेट सेट करना है। टारगेट अगर 60 सेट करोगे तो 50 आएगा, तो टारगेट आपको 60 के लिए 70 सेट करना है, ठीक है। चलो देखते हैं वन बाय वन के कौन से दिन पे कौन सा पेपर है। फर्स्ट पेपर आपका governance, risk management and compliance and ethics रहेगा। सेकंड पेपर आपका होगा secretary audit, compliance management and nothing but due diligence वाला पेपर रहेगा। देखो जिन बच्चों तीनों तीन ग्रुप्स दे रहे हैं उसके लिए तो एक भी छुट्टी नहीं है, खाली एक संडे की छुट्टी है, यहाँ पे लिखा है नो एग्जामिनेशन। बट जिन बच्चे लोग अगर फर्स्ट ग्रुप दे रहा है, थर्ड ग्रुप दे रहा है, या तो सेकंड ग्रुप दे रहा है, थर्ड ग्रुप दे रहा है, वहां पे उसको एक एक छुट्टी मिल सकती है, क्योंकि उन लोग ने पेपर ही ऐसे सेट किए मॉड्यूल वाइज। मॉड्यूल वन का पेपर फर्स्ट है, बाद में मॉड्यूल टू का है। तो पहले क्या था, पहले टाइम टेबल कैसे सेट होते थे दो, दो साल पहले की, कि उन लोग पहला मॉड्यूल पूछेंगे तो पहले मॉड्यूल के तीनों तीन पेपर, सेकंड मॉड्यूल के तीनों तीन पेपर। बट अभी इन लोग ने क्या किया है, सीक्वेंस जो है चेंज कर दिया है। तो कहा ना कहा अगर जो बच्चे लोग दो या एक ग्रुप दे रहा है, दो ग्रुप दे रहा है, उसको छुट्टी मिलने के चांसेस है। बट जो बच्चे लोग तीनों तीन ग्रुप दे, दे रहे हैं उसके लिए तो एक भी छुट्टी नहीं है। देखो आपका प्रिपरेशन इसके बेस पे डिसाइड नहीं होता कि आपने लास्ट छः महीने में क्या पढ़ा है और पास होने के चांसेस कभी बढ़ते हैं। जब भी आपने एक एग्जाम देने के बाद दूसरे एग्जाम के दिन देखो कि फॉर एग्जांपल एक तारीख को एग्जाम है, दूसरे दिन आपको सेकेंड जून को वो जो पीरियड में जो 24 घंटे में आपको क्या पढ़ना है वो बहुत बड़ा चेंजेस है, चैलेंजिंग टास्क है आपके लिए कि आपको पूरा मॉड्यूल तो पढ़ नहीं सकते हो एक दिन के अंदर, 600-700 पेज की मॉड्यूल आप नहीं पढ़ सकते हो, इम्पॉसिबल है। तो आपको क्या चीज़ें प्रिपरेशन करनी है, क्या पढ़ना है उस दिन घर पे आके, वो चीज़ की ही प्रिपरेशन आज से शुरू करनी है। गेटिंग माय पॉइंट? तो प्लीज़ बच्चे लोग आप ध्यान में रखना। और हाँ, अगर एक पेपर ख़राब जा रहा है आपका तो डीमोटिवेट नहीं होना है, भूल जाना है वो पेपर के बारे में। क्योंकि बच्चे लोग क्या हो जाता है कि छोड़ना अभी ये ग्रुप तो फेल, अरे भाई क्यों फेल? अगर सपोज कि फॉर एग्जाम्पल नेक्स्ट पेपर अच्छा निकला, पपलू पेपर निकला, एग्जाम्पशन आ गया, तो वो पेपर का आपका बर्डन कम होगा नेक्स्ट अटेम्प्ट के लिए। तो प्लीज़ नेगेटिविटी नहीं लाना है और सेल्फ कॉन्फिडेंस रखना है। कहाँ पे आप ज़्यादा स्कोर कर सकते हो वही चीज़ के लिए वीडियो बनाया है मैंने, ठीक है। चलो सेकंड होगा second due diligence. One second, ये एक स्कोरिंग सब्जेक्ट भी है, कहाँ ना कहाँ सिक्सटी भी आते हैं बच्चे लोग को और फोर्टी भी नहीं आता है। तो यहाँ पे डिपेंड करता है कि यहाँ पे आपकी क्वालिटी, जो आपकी क्वालिटी किसकी होगी, जो आपके यहाँ पे आपको प्रैक्टिकल क्वेश्चंस दिए रहेंगे, केस स्टडी टाइप क्वेश्चंस आएंगे यहाँ पे, तो उसके बेस पे आंसर्स लिखना है। अगर अप टू पॉइंट लिख के आए तो आपको स्कोरिंग मिल सकता है, सिक्सटी भी आ सकता है। नेक्स्ट पेपर होगा आपका corporate funding and listing in stock market. One second, practical chapters इन लोग ने एक इंट्रोड्यूस किया है, तो वो भी एक क्या है अपन डिटेल में डिस्कस करेंगे आपके पोर्शन के अंदर वो सब चीज़ें। एडवांस टैक्स, यहाँ पे टैक्स के बारे में बात करूँ तो एग्जीक्यूटिव में क्या था, फिफ्टी फिफ्टी का रेशियो था, बट यहाँ पे फिफ्टी फिफ्टी का रेशियो ही नहीं है। यहाँ पे जीएसटी एंड कस्टम सेवेंटी मार्क्स का है आपका और थर्टी मार्क्स का ही डायरेक्ट टैक्स दिया है।
और वन सेकेंड बात करता हूँ, बच्चे लोग का फेल होने का रीज़न जो है मॉड्यूल वन में टैक्स होता है। मैं यहाँ पे नेगेटिव सेंटेंस नहीं बोल रहा हूँ, जो प्रैक्टिकल है वो चीज़ लेके बोल रहा हूँ, ठीक है। तो आप प्लीज़ इस पर ज़्यादा फोकस करना, यहाँ पे ज़्यादा ध्यान देना। नेक्स्ट हो जाएगा एग्जामिनेशन तो है नहीं आपको पाँच जून को, सिक्स जून को आपका जो पेपर होगा वो corporate restructuring, insolvency, liquidation and winding up, ये भी एक अच्छा सा पेपर है, प्रैक्टिकल पेपर है, जहाँ पे आपको यहाँ पे अमालगमेशन के रिलेटेड, मर्जर के रिलेटेड क्वेश्चंस दिखेंगे यहाँ पे। बट हाँ वंस अगेन ये वाला मॉड्यूल में, मॉड्यूल टू की बात करूँ, एक नेगेटिव वाला पेपर है जहाँ पे आपको ज़्यादा ध्यान देना है, ठीक है। मल्टी डिसिप्लिनरी केस स्टडी वाला क्वेश्चन इन लोग ने एक नया इंट्रोड्यूस किया है प्रोफेशनल के न्यू चैप्टर में, ओल्ड के साथ कंपेयर कर रहा हूँ तो ये सब चीज़ें नो डाउट नई है, बट ये सब तो, तो नए चैप्टर्स नए कंसेप्ट ही है, जैसे कि multi disciplinary case study, corporate restructuring पहले भी था, वही लोग ने चैप्टर का नाम, पेपर का नाम बड़ा कर दिया, बाकी वही सब चीज़ें उसके अंदर। CS उधर भी था कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग वाला चैप्टर ओल्ड सिलेबस के बाद, पर ये मल्टी डिसिप्लिनरी केस स्टडी वाला तो पूरा नया चैप्टर इन लोगों ने क्या किया, इंट्रोड्यूस किया है। ओपन बुक है, ओपन बुक जैसा कोई कंसेप्ट होता ही नहीं है, आपको पूरा पेपर अपने आप से लिखना है। सर्टेन क्वेश्चंस दिख जाते हैं आपको, बट हाँ ओपन बुक आप समझ रहे हो कि ओपन बुक है, इजी पेपर नहीं पढ़ के जाओगे तो भी चलेगा। मैं अभी भी बोल रहा हूँ ओपन बुक एक ऐसा सब्जेक्ट है जहाँ पे अगर आप विदाउट ओपन बुक वाले चैप्टर का सब पेपर से कंपेयर करो ना तो और डिफिकल्ट लगेगा आपको, क्योंकि आप ढूंढने में रह जाओगे, टाइम वेस्ट हो जाएगा। तो आपको वो चीज़ें करनी नहीं है। बिंदा अभी बोल रहा हूँ प्लीज़ पूरा मॉड्यूल रट्टा मार के जाना है, ऐसा ही समझना है कि ये अपना ओपन बुक नहीं है। एक एडवांस एडवांटेज दे रहे हैं इन लोग कि आप बुक लेके जा सकते हो, अगर ज़रूरत पड़ी तो, ज़रूरत क्या सब ओपन करते ही है, बट आपको एक एडवांटेज है कि भाई अगर कहाँ पे अटके तो आपके लिए वो ओपन बुक है, आप वहाँ से देख सकते हो। बट ओपन बुक में अभी बोल रहा हूँ पूरा भरोसा रखना मत कि हाँ भाई पूरा बुक्स के अंदर से आएगा। पचास साठ मार्क का तो मालूम ही नहीं गिरेगा आपको कि कहाँ से पूछा है लोग ने, ठीक है। तो प्लीज़ ओपन बुक अगर माइंड में सेट है कि भाई ओपन बुक है मैं पढ़ लूँगा, नहीं पढ़ूंगा तो भी चलेगा, देख के पढ़ लिख लूँगा, ये नहीं होगा वहाँ पे। ड्राफ्टिंग वंस अगेन एक आपको मॉड्यूल की बात करूँ, मॉड्यूल वन में एक स्कोरिंग सब्जेक्ट है कि सिक्सटी सिक्सटी फाइव मार्क्स ला सकते हो आप, तो आप इजीली स्कोर कर सकते हो ये वाले पेपर में। देखो जिस पेपर में आप स्कोरिंग कर सकते हो वहाँ पे फेल तो नहीं होना है, वहाँ पे तो स्कोर ही करना है, क्योंकि बाकी सब सब्जेक्ट सब्जेक्ट के अंदर आप स्कोर नहीं कर पाओगे, गारंटी बोल रहा हूँ, बेस्ड ऑन my experience जो मैंने फील किया, इवन तो मेरे ग्रुप सर्कल में जो ऑब्जर्व किया लास्ट तीन साल से मैं क्वालिफाइड कंपनी सेक्रेटरी हूँ, मुझे मालूम है ये सब चीज़ें कि कहाँ पे आप स्कोर कर सकते हो कहाँ पे नहीं कर सकते हुए, ठीक है। चलो नेक्स्ट हो जाएगा आपका resolutions of corporate dispute non compliances and remedies करके एक पेपर दिया है, और बाद में एक ओपन बुक है जहां पे आपको पांच में से जो आपने सिलेक्ट किया रहेगा उसके बेस पे आपका एक पेपर होगा। टोटल नाइन पेपर है, तीन मॉड्यूल में इन लोग ने क्या किया है, डिवाइड किया है। अगर मैं बात करने जाऊँ अभी आपके सिलेबस की, तो सिलेबस के अंदर अपना थोड़ा डिटेल में थोड़ा डिस्कस करते हैं कि कहाँ पे आपको ज़्यादा फोकस करना है, कहाँ पे नहीं, कहाँ पे केस स्टडी आने के चांसेस ज़्यादा है, वो सब अपन डिटेल में वन बाय वन अभी क्या करेंगे, डिस्कस करते हैं। चलो, पहला ही आपका governance, risk management and compliances and ethics. I think जो इन लोग ने पूरा चैप्टर्स को है ना पार्ट्स में डिवाइड किया है, दो तीन पार्ट्स में डिवाइड किया है। देखो आप बुक पढ़ रहे हो तो आपको पहले वो बुक का आपको नॉलेज होना चाहिए कि एग्जामिनर आईसीएआई अपने से क्या उम्मीद कर रहा है। तो ऑब्जेक्टिव्स तो देखो कि पेपर का ऑब्जेक्टिव्स क्या है। देखो इन लोग ने क्या लिखा है, this study material is divided into four part with the following weightage of mark. पहला है गवर्नेंस, सेकंड है risk management, compliances and ethics. इन लोग ने देखा 50, 20, 20, 10 मार्क्स है, इन लोग ने क्या किया, डिवाइड किया। ओल्ड सिलेबस में तीन पार्ट में डिवाइड था, इन लोग ने चार पार्ट में डिवाइड किया। एक कंप्लायंस करके इन लोग ने एडिशनल 20 मार्क्स का क्या किया, डिवाइशन डिवीजन किया है, बाइफर्केशन किया है। ठीक है, तो आप पूरा गवर्नेंस पे होगा ये पेपर में लिख, यहाँ पे एक, एक पेपर एक ऐसा होगा पेपर आपका कि आप लिख पढ़ के जितना भी जाओगे याद नहीं रहेगा, पर हाँ आप पूरा पेपर अटेंड कर पाओगे, वैसा टाइप का क्या है पेपर्स है। क्योंकि यहाँ पे आपको ऐसा लगेगा कि पेपर लिखने के बाद आपको ऐसा फील भी होगा, लिटरली फील होगा कि मैंने क्या लिया है, बीकॉम का पेपर लिखा है। मैं ये चीज़ अभी बोल रहा हूँ, आपको फील होगी जब भी आप एग्जाम देने के बाद बाहर निकलोगे ना, बाद में बोलोगे हाँ भाई Hiren Sir ने जो बोला था बराबर बोला था। ठीक है, चलो सेकंड पेपर होगा आपका। सेकंड है अपना advance tax, paper number two. Once again इसमें दो पार्ट में डिवाइड किया है। ये तो बहुत बड़ा वास्ट कंसेप्ट है। देखो इन लोग ने पेपर का नाम भी ऐसा सेट करते हैं। आप ओल्ड एग्जीक्यूटिव में देखोगे तो टैक्स करके था पूरा चैप्टर का नाम ही, अरे पेपर का नाम था टैक्स, बट यहाँ पे वर्ड यूज कर दिया इन लोग ने एडवांस टैक्स, मतलब वो सब चीजें आपको थोड़े डिटेल में पढ़नी है। वहां पे भी एग्जीक्यूटिव में भी क्या था आपको जीएसटी एंड ऑल थे, डायरेक्ट टैक्स था। यहाँ पे भी डायरेक्ट टैक्स और जीएसटी जो रूल्स एंड रेगुलेशन जीएसटी में एग्जीक्यूटिव में बनाए रहेगा वो जरूरी थी, तो एग्जीक्यूटिव में अलग से रूल्स एंड रेगुलेशन बनाए जीएसटी वालों ने और प्रोफेशनल के लिए अलग से बनाए, नहीं, जीएसटी रूल्स काउंसिल ने एक ही रूल्स एंड रेगुलेशन बनाया, बट आपको यहाँ पे डिटेल में पढ़ना है, डिटेल में आपके नॉलेज क्या किया जाएगा, जज किया जाएगा। तो ठीक है, तो यहाँ पे 70 मार्क्स आपको जीएसटी पूछा है, डायरेक्ट टैक्स पे बहुत फोकस किया है इन लोग ने एज कंपेयर टू बात करूँ तो, सॉरी इनडायरेक्ट टैक्स को बहुत ज्यादा फोकस किया है एज कंपेयर टू बात करूँ तो डायरेक्ट टैक्स। देखो यहाँ पे बाइफर्केशन वाइज देखो तो subject of advance tax law at a CS professional level is divided into two parts. Direct tax आपको 70 मार्क्स का पूछा है, जो गुड्स एंड सर्विस टैक्स होगा और आपका कस्टम्स होगा 10 मार्क का, उसमें भी 70 में से भी 60 आपका जीएसटी पूछेगा, 10 आपको कस्टम्स पूछेंगे और डायरेक्ट टैक्स आपको 30 मार्क्स का पूछा है। देखो वन सेकंड बात कर रहा हूँ बच्चे लोग, ये इतना स्कोरिंग नहीं है जितना आप समझ रहे हो। यहाँ पे 50 लाना एक टास्क होगा आपके लिए, 40 तो टास्क है ही, क्योंकि बच्चे लोग फेल होने के चांसेस जो ए मॉड्यूल में मैक्सिमम बच्चे लोग जो फेल होते हैं टैक्स में फेल होते हैं, क्योंकि आप अपना इतना बेस स्ट्रॉन्ग नहीं है जितना सीए के लेवल की बात करूँ तो, तो कहा ना कहा, क्योंकि अपना जो माइंडसेट है पूरा थियरी माइंडसेट है, इसलिए अपना प्रैक्टिकल में इतना स्ट्रॉन्ग पॉइंट नहीं है। और एग्जाम में अगर प्रैक्टिकल क्वेश्चंस आ गए तो बच्चे लोग को क्या हो जाता है, डिफिकल्टीज हो जाती है सॉल्व करने का। तो यहाँ पे संभाल के लेना, थोड़ा आराम से पढ़ना, और जो भी क्वेश्चंस लिख रहे हो अप टू पॉइंट लिखना, यहाँ पे फेकम फाकी नहीं चलेगी क्योंकि आप प्रोफेशनल एग्जाम्स दे रहे हो, बीकॉम के एग्जाम्स नहीं दे रहे हो यहाँ पे, ठीक है। चलो थर्ड होगा drafting, pleading and appearance. Once again ये एक स्कोरिंग सब्जेक्ट है, आपको यहाँ पे ड्राफ्ट आपका एक्सपर्ट नॉलेज होना जरूरी है, क्योंकि आप एज अ CS क्वालिफाइड बन भी गए, बन ही जाओगे, बन गए तो आपका मेन स्ट्रॉन्ग पॉइंट जो होगा वो होगा आपका ड्राफ्टिंग, क्योंकि वहां पे आपको बहुत सारे लेटर्स ड्राफ्ट करने पड़ेंगे, मेल्स ड्राफ्ट करना पड़ेगा, रिपोर्ट्स ड्राफ्ट करने पड़ेंगे as a company secretary company के बिहाफ में। तो ये सब चीज़ें एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट है, आपको ये सब चीज़ें क्या करनी है, ध्यान में रखनी है, डिटेल में पढ़नी है। नो डाउट स्कोरिंग है ये सब्जेक्ट, सब्जेक्ट में अंदर आप सिक्सटी सिक्सटी फाइव ला सकते हो, बट हाँ फेकम फाकी नहीं करना, up to the point one second में क्या बोलो लिखना है, क्योंकि थियरी सब्जेक्ट में बच्चे लोग क्या करते हैं, लिख के आते हैं। बट हाँ वन सेकेंड बात कर रहा हूँ, एक भी मार्क का क्या करना है, स्किप आउट करना नहीं है। हंड्रेड मार्क का पेपर अटेंड करके आना है। जितना मार्क्स आप छोड़ोगे उतने चांसेस हो जाएंगे आपके फेल होने के। पांच मार्क का छोड़ा, पांच मार्क का पांच परसेंटेज चांसेस है कि आप फेल होने के चांसेस ज्यादा रख रहे हो। समझ में आ रहा है कि नहीं? यहाँ पे एक फिल इन द ब्लैंक्स भी नहीं छोड़ना है। अब सपोज हर एक क्वेश्चन के अंदर, हर एक चैप्टर्स के अंदर पांच सब्जेक्ट की बात करूं, हर एक सब्जेक्ट के अंदर आपको पांच से दस मार्क का ऐसा दिखेगा कि जहां पे आपको कुछ समझ भी नहीं आ रहा है कि सर लिखूं क्या। तो एग्जामिनर तो वो तो जज करना चाहता है कि भाई अगर सपोज कि सडनली कंपनी से अगर आप पोस्ट क्वालिफिकेशन कोई कंपनी में अपॉइंट हो रहे हो तो सडनली कोई सिचुएशंस आ जा रही है तो आप उसको कैसे टैकल करोगे, कैसे हैंडल करोगे। तो एग्जाम में भी सडनली फॉर एग्जाम्पल कोई ऐसा क्वेश्चन दिख जाए तो आप ऐसे किसको कैसे मैनेज कर सकते हो उसका ही उन लोग क्या देते हैं आपको नॉलेज जज कर सकते हैं। क्योंकि बहुत सारे बच्चे लोग ऐसे होते हैं कि भाई जो पाँच से दस मार्क का नया चीज़ आ जाता है ना वो छोड़ के आ जाते हैं, बट इवन दो आपने अटेंड किया है, अटेंड करने के उन लोग दो से तीन मार्क्स दे देते हैं। भाई पांच बच्चे ने अटेंड नहीं किया और सडनली पेपर आ गया, वाह ये बच्चे ने अटेंड किया है, एटलीस्ट अटेंड ट्राई तो किया है, तो आपका वो ट्राई का भी क्या होगा, मार्क्स होगा प्रोफेशनल में। मैं अभी भी बोल रहा हूँ एक भी मार्क का छोड़ के आना नहीं है, ठीक है। चलो अगर आपको लग रहा है कि भाई सर दो घंटे में मेरा सिक्सटी मार्क्स अटेंड हुआ है, फोर्टी मार्क्स अभी भी बाकी है, आंसर को क्या कर दो, कट शॉर्ट कर दो। मतलब जहां पे आपको लग रहा है कि डेढ़ पेज का आंसर हो रहा है, एक पेज में क्या कर दो, कंक्लूजन कर दो। आपको स्ट्रेटेजी फॉलो करनी पड़ेगी बिकॉज एमसीक्यू क्वेश्चंस नहीं है कि आपको टाइम बचेगा, टाइम की कट शॉर्ट होगी होगी कंपलसरी होगी। इसलिए तो प्रोफेशनल एग्जाम बोलते हैं। यहाँ पे आपको अपना दिमाग भी लगाना है और टाइम मैनेजमेंट भी कैसे कर सकते हो वो भी आपको क्या करना है, स्किल दिखानी है यहाँ पे अपने आपको, ठीक है। फोर्थ नेक्स्ट पेपर होगा जो अपना पेपर नंबर फोर होगा, secretarial audit, compliance management and due diligence. पूरा कंपनीज एक्ट है यहाँ पे, कंपनी लॉ है यहाँ पे, पूरे आपको केस स्टडी वाइज क्वेश्चंस दिखेंगे। यहाँ पे एक बैड न्यूज़ ये है कि आपको कंपनीज एक्ट ही उड़ा दिया है, मतलब ओल्ड सिलेबस में कंपनी लॉ करके पूरा सब्जेक्ट था, यहाँ पे कंपनी लॉ है ही नहीं। इन लोगों ने क्या किया, कंपनी लॉ को सब में नाइन ओ नाइन पार्ट चैप्टर्स के अंदर थोड़ा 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 क्या कर दिया, बांट दिया इन लोग ने।
पर कंपनीज एक्ट है, कहाँ ना कहाँ कंपनीज लॉ के रूल्स एंड रेगुलेशंस एक्ट आपके रेफरेंस दिखेंगे, जैसे कि सेक्रेटरी ड्यू डिलिजेंस, उधर पूरा कंपनीज एक्ट ही बेस है, तो यहाँ पे पूरा कंपनीज एक्ट ही है, इनडायरेक्टली इन लोग ने डिवाइड कर दिया, ठीक है। सब्जेक्ट नहीं रखा है अलग से, जो स्ट्रॉन्ग पॉइंट था CS का उन लोग ने वो निकाल दिया है, बट इन लोग ने कहा ना कहा सब सब्जेक्ट में क्या कर दिया, थोड़ा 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 बांट दिया। तो पूरा ड्यू डिलिजेंस प्रैक्टिकल चैप्टर्स हो गए, प्रैक्टिकल क्वेश्चंस यहाँ पे रहेंगे, केस स्टडी वाइज पूरा चैप्टर्स होगा। और हाँ, वंस अगेन स्कोरिंग भी है, जिन बच्चों ने अच्छे से लिखा और जिसके बच्चों ने कुछ भी नहीं लिखा उसके लिए 40 लाना भी डिफिकल्ट हो जाएगा, ठीक है। ऑब्जेक्टिव्स देखते हैं कि देखो यहाँ पे लिखा क्या लिखा है, to develop the expertise knowledge, मतलब आपको एक्सपर्टाइज एक्सपर्टाइज होना चाहिए ये सब्जेक्ट को लेके और ये कंसेप्ट्स को लेके। इन लोग ने ऑब्जेक्टिव्स, बच्चे लोग ऑब्जेक्टिव्स नहीं पढ़ते पहले कि ये पेपर लाने का ऑब्जेक्टिव क्या है आईसीएसआई का, वैसे धनाधन पढ़ने लगते हैं। अरे भाई पेपर का कंसेप्ट तो समझ के ये पेपर इंट्रोड्यूस क्यों है, क्योंकि पहले चार पेज तो कोई पढ़ता ही नहीं है, डायरेक्ट चैप्टर वन से शुरू हो जाते हैं। बट ये सब चीज़ें आपको क्या करनी है, याद रखनी है, ध्यान रखनी है, क्योंकि यहाँ पे आपको थोड़ा ट्रिक क्वेश्चंस दिखेंगे भी, क्योंकि इन लोग को यहाँ पे ये सब्जेक्ट में तो स्ट्रॉन्ग पॉइंट चाहिए आपका, ठीक है। तो प्लीज़ प्रैक्टिकल क्वेश्चंस होगा यहाँ पे चार चार पाँच पाँच मार्क के। आपको पहले केस स्टडी जो पूछ रहा है उसके रेफरेंस में आपको पहले रेफरेंस देना है, जब भी आंसर शुरू कर रहे हैं तभी आपको रेफरेंस देना है कि भाई किस कौन से एंगल से, कौन से बेस पे, कौन से सेक्शन को लेके क्वेश्चन पूछा है। उसके बाद आपको केस स्टडी को एक्सप्लेन करना है और उसके बाद कंक्लूजन पे आना है, ठीक है। तो ये हो जाती है प्रोफेशनल राइटिंग कि भाई आपको स्टेप बाय स्टेप क्या करना है, फॉलो करना है। नेक्स्ट पेपर होगा जो अपना पेपर नंबर होगा फाइव मॉड्यूल टू का, corporate restructuring, insolvency, liquidations and winding up. Nothing but winding up and all सब, रिस्ट्रक्चरिंग एंड ऑल सब क्या है, कंपनीज एक्ट ही है। वहाँ पे आपको पूरे कंपनीज एक्ट के 232 के सब सेक्शंस एंड ऑल सब क्या देखे देखे दिखेंगे, merger, amalgamation, insolvency and all. Yes, तो ये सब चीज़ें आपको अल्टीमेटली कंपनीज एक्ट की, आप ऐसा समझ रहे हो कि कंपनीज एक्ट की निकाल दिया मतलब हम लोग को क्या कर रही है आईसीआईसीआई, क्या क्या किया है New Syllabus के अंदर, कुछ नहीं, जो भी किया है इन लोग ने अच्छा ही किया है। उन लोग ने खाली कंपनीज एक्ट को सब्जेक्ट को हटा के सब में डिवाइड कर दिया। और हाँ, मल्टी डिसिप्लिनरी करके नया कंसेप्ट इन लोग ने लाया है। तो ये सब चीज़ें ज़रूरी है, आपको मालूम होना चाहिए कि कौन से केस के बीच में कौन सा डिस्कशन होता, फाइनल जजमेंट क्या आया था। तो एनसीएलटी के रिलेटेड भी आपको नए नए केस स्टडीज दिखेंगे जो मल्टी डिसिप्लिनरी में रहेगा। ऑब्जेक्टिव्स क्या है यहाँ पे, to provide expert knowledge of the legal and procedural practical aspect of the corporate restructuring, merger, acquisition, insolvency, liquidation, winding up. और सेकंड पार्ट होगा जो acquire the knowledge of the legal and procedural and practical aspect of the insolvency and resolution. दो मार्क पार्ट में इन लोग ने डिवाइड किया है, पचास पचास मार्क का कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग पचास मार्क का है, और नेक्स्ट क्वेश्चन होगा पचास मार्क का आपका जो इंसॉल्वेंसी वाला होगा। मैं वंस अगेन बात कर रहा हूँ, स्कोरिंग नहीं है जितना आप उम्मीद कर रहे हो। आप अगर उम्मीद कर रहे हो कि एग्जाम देने के बाद ये को 60 आएगा तो आपको 50 45 ही आएगा। अगर एग्जाम देने के बाद अगर 45 50 पे अटक रहे हो, कहाँ ना कहाँ समझ लो आप गुल। समझ में आया? तो प्लीज़ ध्यान में रखना, पेपर इतना लीनियंट लेना नहीं है। नॉट ओनली दिस पेपर, आपको CS का एक भी पेपर लीनियंट नहीं लेना है। अगर एक भी पेपर लीनियंट लिया तो पूरा मॉड्यूल फेल आपका, ठीक है। बीकॉम के एग्जाम्स नहीं है ये। चलो देखते हैं नेक्स्ट पेपर अपना कौन सा है, पेपर नंबर देखो नेक्स्ट पेपर आपका वापस है कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग। इन लोग ने क्या किया, आईसीएसआई ने दो मॉड्यूल में डिवाइड किया है फिफ्थ पार्ट पेपर को, मतलब कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग 50 मार्क का है और आपका जो इंसॉल्वेंसी वाला है, जो वाइंडिंग अप वाला है, वो लोग ने क्या किया सेकंड पार्ट में डिवाइड किया। क्यों इन लोग ने डिवाइड किया even I don't know, but हाँ इन लोग ने डिवाइड किया। अगर मॉड्यूल एक साथ भी बना था तो 600-700 पेज की बनती थी, इन लोग ने डिवाइड करके 300-300 पेज की बना दी है। नेक्स्ट पेपर जो होगा अपना paper number six, yes paper number six होगा module two, resolutions of corporate dispute, non compliances and remedies. Once again पूरा प्रैक्टिकल वाला चैप्टर हो गया। यहाँ पे यहाँ पे केस स्टडीज टाइप क्वेश्चंस दिखेंगे आपको। चैप्टर्स के नाम भी देखोगे तो वो आपको कंपनी एक्ट के रिलेटेड, सेक्रेटरी कॉन्ट्रैक्ट, सेबी एक्सचेंज, ये सब रिलेटेड आपको क्या हो गया केस स्टडीज इसके अंदर पूछेंगे इन लोग। ऑब्जेक्टिव्स भी देखोगे तो ये पेपर का क्या है, to acquire the knowledge of the various kind of the corporate dispute and non compliances under the various law and their resolutions and management, कि भाई कोई कंपनी ने कोई सेक्शन को डिफॉल्ट किया तो क्या रिमेडीज अवेलेबल है। थोड़ा प्रैक्टिकल वाला है, केस स्टडी वाला है। यहाँ पे वंस अगेन प्रैक्टिकल रहेगा, पूरे केस स्टडी वाला पूरा पेपर रहेगा। तो प्लीज वंस अगेन आपको पूरा ब्रीफ देना है पहले, बाद में केस स्टडी को एक्सप्लेन करना है, बाद में कंक्लूजन की तरफ जाना है। और क्या रिमेडीज अवेलेबल है वो सब चीज़ें, रिलीफ क्या है, अगर डिफॉल्ट किया है तो क्या पेनल्टीज लगेगी डायरेक्टर पे या तो ऑफिसर इन डिफॉल्ट पे, वो सब चीज़ें यहाँ पे इन लोगों ने क्या किया है, एलोबरेट किया है ये चैप्टर्स के अंदर। नेक्स्ट पेपर नंबर होगा सेवन, जो होगा आपका corporate funding and listing in stock exchange. पूरा प्रैक्टिकल इन लोग ने क्या किया है, नया कंसेप्ट इन लोग ने प्रोफेशन में लाया और मेरे हिसाब से बहुत अच्छा सा इन लोग ने क्या किया, पेपर यहाँ पे सेट किया है पूरा सेबी के रिलेटेड। क्योंकि आज अपन देख रहे हैं कि नावडे हर महीने में पाँच से छः अपन देखते हैं आईपीओ आते रहते हैं। चलो पाँच से नहीं, ऑन एन एवरेज करो तो तीन आईपीओ तो दिख ही रहा है आज से। तो वो सब चीज़ें भी ज़रूरी है बच्चे लोग को प्रैक्टिकल नॉलेज, क्या डॉक्यूमेंटेशन होते हैं आईपीओ के, जब भी आईपीओ कर रहे हो इनिशियल पब्लिक ऑफर, तो वो सब पूरा उन लोग ने सोच के इन लोग ने क्या किया, नया सब्जेक्ट्स इंट्रोड्यूस किया है, corporate funding and listing in a stock exchange. IPO के रिलेटेड सब कंसेप्ट यहाँ पे दिखेंगे, क्या रूल्स एंड रेगुलेशन है सेबी के, वो सब चीज़ें इन लोग के यहाँ क्या किया है दिया है। तो स्टडी मटेरियल दो पार्ट्स में लोग ने डिवाइड डिवाइड किया है, सिक्सटी मार्क्स और फोर्टी मार्क्स, पूरा लिस्टिंग फोर्टी मार्क्स का है जो पूरा आईपीओ के बेस पे है, ठीक है। और फंडिंग की बात करो तो कहाँ कहाँ से फंड कंपनी उठा सकती है और क्या रूल्स एंड रेगुलेशन है वेरियस पार्ट्स के अंदर, वेरियस सेक्शन के अंदर वो सब दिया है यहाँ पे। यहाँ पे पार्ट वन देखोगे तो टू प्रोवाइड अ प्रैक्टिकल नॉलेज, मैंने तुम लोग को पहले बोल दिया कि पूरा चैप्टर्स पूरा मॉड्यूल ही प्रैक्टिकल है, तो पूरे दोनों में देखोगे तो प्रैक्टिकल क्वेश्चंस आने के चांसेस ज़्यादा है। केस स्टडी चेंज, प्रैक्टिकल मतलब केस स्टडी आने के चांसेस क्या है बहुत ज़्यादा हो जाएंगे यहाँ पे, मतलब आपको सिक्सटी टू सेवेंटी मार्क्स से केस स्टडी आने पे दिखेंगे, ठीक है। और लास्ट पेपर होगा जो पेपर नंबर एट होगा, जो अपना जो होगा अपने मॉड्यूल थ्री मल्टी डिसिप्लिनरी, मतलब ये भी पूरा क्या है केस स्टडी है, मतलब कंपनीज एक्ट के पर्सपेक्टिव से, कंपटीशन पर्सपेक्टिव से, सेबी के पर्सपेक्टिव से क्या केस स्टडी पास्ट में हुए हैं एनसीएलटी में, वो सब चीज़ें इन लोग ने क्या किया है यहाँ पे दिया है। और पूरा पेपर वन सेकेंड बात करूँ तो पूरा क्या है आपका प्रैक्टिकल है। बट हाँ, आप बोल रहे हो कि ओपन बुक है, पर ओपन बुक जैसा कुछ होता नहीं है। मैंने तुम लोग को अभी जस्ट बोला डिटेल में, कॉर्पोरेट के लिए सेक्रेटरी लॉ के, फेमा के हो गए, इंसॉल्वेंसी हो गए, कॉम्पिटिशन हो गए, ये सब के केस स्टडी आपको क्या पे दिया है, यहाँ पे दिया है। और नाइन्थ वाला चैप्टर जो होगा आपका, वो तो तुम लोग को मैंने बोला है कि आपको कोई भी आपने जो पाँच में से जो चूज़ किया है उसमें से आपको ओपन बुक रहेगा, तो वो आपके हिसाब से क्या कर लेना, देख लेना, ठीक है। मैं अभी भी बोल रहा हूँ ओपन बुक जैसा कोई कंसेप्ट नहीं है। जी स्टार जी आर जनरली जो आप मटेरियल लेके जाते हो एग्जाम के अंदर, जो खाली आपको हेल्प करता है। अगर आपका माइंडसेट ऐसा है कि मैं इसमें से पूरा पेपर आता है, नहीं आता, फिफ्टी से सिक्सटी मार्क्स का पेपर आपको कुछ नए चेंजेस दिखेंगे, नए क्वेश्चंस दिखेंगे आपको, तो आपका माइंडसेट प्रिपेयर होना ज़रूरी है। देखो प्रोफेशनल पेपर एक ऐसे पेपर है, नाइन पेपर आपको एक पेपर नहीं पढ़ना है, आपको नाइन पेपर है ना तो उसका एक लाइक वेब सीरीज है, मतलब कहाँ ना कहाँ कोई ना कोई सेक्शन, कोई ना कोई क्वेश्चन एक दूसरे से चैप्टर से क्या है लिंक्ड है। अगर सपोज कि फॉर एग्जांपल आपको दिखे कि मालूम है कि सेक्रेटरी स्टैंडर्ड में आपको सेबी के क्वेश्चंस भी दिख जाएंगे, कंपनीज एक्ट का पूरा कंसेप्ट है पूरा वहाँ पे, पर कहाँ पे कहाँ पे सेबी का कंपटीशन का भी आपको केस स्टडी पूछ सकते हैं वहाँ पे। तो पूरा जो नाइन चैप्टर्स है वो एक लाइक अ वेब सीरीज कि कहाँ ना कहाँ पूरे नाइन चैप्टर्स में क्या है लिंक है, इसलिए जो नाइन नाइन पेपर्स देते हैं ना उसके लिए एक एडवांटेज बन जाता है। बट जो खाली दो ग्रुप्स देते, एक ग्रुप देते हैं, ठीक है, जो बच गया वो बात बात अलग है, बट जो फर्स्ट टाइम एग्जाम्स दे रहे हैं उसके लिए तो मैं पहले ही बोल के रख रहा हूँ कि आपको तीनों तीन ग्रुप देना है। इवन तो आप तीनों तीन ग्रुप फेल हो रहे हो, वापस से तीनों तीन ग्रुप देना है। कहाँ ना कहाँ एक पेपर दूसरे पेपर का क्या है डिपेंडेंट है एक दूसरे पे, ठीक है। तो प्लीज़ आपको ध्यान से लिखना है। वंस अगेन कुछ भी डाउट हो तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन में डाल दी गई सर ये डाउट है। एग्जाम के दिन की बात करूँ तो अभी भी एक महीना है, मैं हंड्रेड परसेंट ट्राई करूँगा कि आपके जो भी डाउट डिफिकल्टी है डिस्क्रिप्शन के अंदर जो भी डाउट डिफिकल्टी आएगा वापस से वीडियो बना के आपको क्या लगेगा, आपके लिए ही मैं यहाँ पे बैठा हूँ। आपको जो भी प्रॉब्लम्स है तो बिंदास बता देना मुझे, मैं उसके लिए उसके ऊपर भी एक वीडियोस बनाऊँगा, ठीक है। चलो ऑल द वेरी बेस्ट, ध्यान से पेपर लिखना, सेल्फ कॉन्फिडेंस रखना है। एक मॉड्यूल का एक भी पेपर खराब गया डिमोटिवेट नहीं होना है, भूल जाना है उसको। नाइन और नाइन पेपर आके एग्जाम खत्म हुए तुरंत मार्क्स काउंट नहीं करना है आपको, तुरंत क्या करना है, तुरंत एग्जाम देके बाद में घर पे आके वापस से दूसरे दिन जो पेपर है उसके लिए प्रिपरेशन शुरू कर देना है। और वो दिन पे क्या पढ़ना है मुझे वो आज आपको डिसाइड करना है, आज डिसाइड करना है। आपको उस दिन डिसाइड नहीं करोगे कि मुझे आज क्या पढ़ना है अभी। गेटिंग माय पॉइंट? ठीक है, चलो all the very best, thank you so much.